Petrol diesel के दाम में लगातार हो रही बढ़ोतरी पर केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार को घेरने के लिए कांग्रेस की ओर से बुलाए गए भारत बंद के तहत आज बीस से अधिक विपक्षी दलों के नेताओं का Rajghat से Ramlila Maidan की तरफ मार्च शुरू हो गया है। इसमें कांग्रेस अध्यक्ष Rahul Gandhi सहित विभिन्न दलों के नेता शामिल हैं। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता गुलाम नबी आजाद ने इस मौके पर संवाददाताओं से कहा, देश के सभी विपक्षी दलों ने भारत बंद में शामिल होने का फैसला किया। इसके साथ ही यह भी सहमति बनी कि दिल्ली में भी हमें एकजुटता दिखानी होगी। सभी आज के प्रदर्शन में शामिल हो रहे हैं। कांग्रेस का कहना है कि उसकी ओर से बुलाए गए भारत बंद सुबह नौ बजे से दोपहर तीन बजे तक रहेगा, ताकि आम जनता को दिक्कत नहीं हो। ईस्ट कोस्ट रेलवे जोन ने बारह ट्रेनें रद्द की। झारखंड के कई इलाकों में धारा एक सौ चौवालीस लागू। तमिलनाडु से कर्नाटक के लिए बस सेवा को होसुर में रोका गया। मुंबई कांग्रेस अध्यक्ष संजय निरुपम ने पुलिस के साथ की धक्का मुक्की। रेलवे ट्रैक पर प्रदर्शन। पटना में पप्पू यादव के समर्थकों ने बस में तोड़फोड़ की। Bihar के मोतिहारी में बंद समर्थकों का हंगामा। एन एच अट्ठाईस किया जाम। कांग्रेस के बंद के चलते अहमदाबाद में एस आर पी की दो कंपनियों के तैनात किया गया है। Bihar के दरभंगा में Jaynagar Patna Kamla Ganga fast passenger train को रोका गया। दिल्ली में आज सदर बाजार और चांदनी चौक समेत सभी प्रमुख बाजार खुले रहेंगे। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री Mamta Banerjee के समर्थन वापस लेने के बाद कोलकाता में भारत बंद का कोई असर नहीं, ये पार्टियां कर रही समर्थन। कांग्रेस के मुताबिक Samajwadi party Sapa, Bahujan Samaj party Baspa, Rashtrawadi Congress party Rakampa, Drumuk Trinamool Congress, Rashtriya Janata Dal Rajad, Marxwadi communist party Makpa, Bharatiya communist party Bhakpa, Jad S, Aam Aadmi party AAP, Telugu Desam party Tedepa, Rashtriya Lok Dal Ralod, Jharkhand Mukti Morcha Jhamumo, National Conference, Jharkhand Vikas Morcha Prajatantrik Jhavimo A I U D F, Kerala Congress M, Revolutionary Socialist Party R S P I U M L और लोकतांत्रिक जनता दल के नेता इस प्रदर्शन में शामिल हैं। z news की रिपोर्ट।